नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आपका Drishti Teaching Exams में। आज की चर्चा में हम लोग बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के ही एक महत्वपूर्ण बिंदु को लेकर बात करेंगे। इस बिंदु को जब हम कक्षाओं में पढ़ते हैं तो ये बिंदु आता है जब हम स्मृति और विस्मृति को लेकर पढ़ रहे होते हैं, यानी कि याद करने को लेकर और भूलने को लेकर जब हम कक्षाओं में पढ़ रहे होते हैं तब ये बिंदु आता है। तो कुछ बातें आपके लिए जाननी जरूरी हैं, विद्यार्थियों के लिए विशेष रूप से लाभदायक होता है कि वो कौन से मेथड हैं, वो कौन सी विधियां हैं जो याद करने के लिए हैं। तो आज हम बात कर लेंगे स्मरण करने की जो विधियां हैं। अच्छा, स्मृति का और विस्मृति का दोनों का ही शैक्षिक महत्व है। जितना महत्वपूर्ण याद करना है उतना ही महत्वपूर्ण भूलना भी हो जाता है कई मामलों में। जैसे आप ऐसे समझिए कि विद्यार्थी अपने अध्ययन के दौरान ऐसे बहुत सारे बिंदु होते हैं, बहुत सारी जानकारी, बहुत सारी सूचनाएं ऐसी होती हैं जो उसको याद रखनी आवश्यक नहीं है या सार्थक नहीं है, आप ये कह लीजिए। तो अच्छी स्मृति का एक गुण ये भी होता है कि जो निरर्थक चीजें हैं वो उनको भूल जाए। बात समझ पाए? और जितना जटिल या जितना कठिन कठिन आपको स्मरण करना लगता होगा अभी कि स्मरण करना बहुत कठिन है, आप ये तय मान के चलिए उससे अधिक कठिन है विस्मरण करना। कभी आप प्रयास करके देखिए तो स्मरण करना और फिर उससे भी हम ये कह दें कि विस्मरण करना और कठिन हो जाता है। तो वो कभी और बात कर लेंगे, विस्मरण के लिए क्या करना चाहिए, कौन से तरीके हैं जिनसे हम चीजों को भूल जाते हैं, उसको लेकर कभी और। आज हम बात कर लेंगे कि स्मरण करने की जो विधियां हैं उनको लेकर। देखिए, ये जितनी विधियों को लेकर हम बात करेंगे ये सारी विधियां बहुत सारे जो मनोवैज्ञानिक हैं, शिक्षा मनोवैज्ञानिक हैं, उनके द्वारा सुझाई गई हैं। तो एक एक करके कि किस विधि के माध्यम से फिर आपको जो अपने अनुसार उचित लगे आप उसका प्रयोग कीजिएगा। और एक शिक्षक के अनुसार तो सारी विधियों को ही जानना है आपको, आपकी परीक्षा में किसी भी विधि से प्रश्न पूछा जा सकता है। तो एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे स्मरण करने की विधियों में पूर्ण विधि की। पूर्ण विधि, स्मरण करने की विधियों में पहली विधि है पूर्ण विधि। अब इस पूर्ण विधि में नाम से स्पष्ट हो जाएगा पूर्ण, इसका मतलब ये है कि जिस पाठ को बालक को याद करना है, या ये कह लीजिए कि याद किए जाने वाले पाठ को शुरुआत से और अंत तक उसको पूरा पढ़ा जाता है। यानी कि याद किए जाने वाले पाठ को आरंभ से अंत तक पढ़ा जाता है और उस पढ़ने के दौरान क्या होता है, ये उसके स्मरण करने की एक विधि है। पाठ को शुरुआत से लेकर अंत तक पढ़ना, आरंभ से लेकर अंत तक पढ़ना है, ये पूर्ण विधि कहलाती है। यानी कि जब पाठ का पूर्ण अध्ययन किया जाए, जब पूरे पाठ को पढ़ा जाए।
बात समझ आई होगी। अब इन विधियों में आपको जो याद रखने वाली बात है वो ये है कि कौन सी विधि ऐसी है जो छोटी आयु वाले विद्यार्थियों के अनुकूल है, कौन सी विधियां ऐसी हैं जिसके लिए अधिक आयु वर्ग की आवश्यकता होती है या उस विधि की जो मांग है वो अधिक आयु वर्ग की है, या ये कह सकते हैं कि अधिक आयु वर्ग वाले जो बालक हैं उस विधि का प्रयोग करके आसानी से पाठ का स्मरण कर सकते हैं, बिंदुओं का स्मरण कर सकते हैं, चीजों को याद कर सकते हैं। ठीक है, तो जो पूर्ण विधि है, इस पूर्ण विधि में हमने बात की कि क्या होगा, पाठ को शुरुआत से पढ़ा जाएगा और अंत तक पढ़ा जाएगा, यानी कि एक बार में पाठ को पूरा पढ़ना है। तो आप सहज ही क्या कहेंगे कि यदि एक पाठ छोटा होगा तो उसको याद रखना सरल होगा, पाठ यदि छोटा होगा तो उसको याद रखना सरल हो जाएगा। यदि पाठ बड़ा होगा तो इस विधि से क्या वो याद रह पाएगा? इस विधि से वो याद नहीं हो पाएगा। तो आप ये कह सकते हैं कि छोटे और सरल पाठ जो है, या आप कह लेंगे जो कविताएं होती हैं, कविताएं आपने याद की होंगी, तो जो कविताएं होती हैं उनको याद करने के लिए, छोटे पाठों का स्मरण करने के लिए यह विधि अधिक उपयुक्त है। बात समझ में आई होगी। पहली विधि क्या हो गई? पूर्ण विधि। दूसरी विधि होती है खंड विधि। दूसरी विधि खंड विधि है। अब पूर्ण विधि में तो हमने बात कर ली कि जो छोटे पाठ है या कविताएं जैसे हैं उनको याद कर लिया जाता है, आरंभ से अंत तक पढ़ो, उनको कई बार पढ़ लो, चीजें याद होने लगती हैं, स्मरण हो जाती हैं। दूसरी विधि है खंड विधि। अब मान के चलिए कि कोई पाठ बड़ा है, सभी पाठ छोटे होंगे ये तो आवश्यक नहीं है। कोई पाठ यदि बड़ा है उसको क्या करेंगे, तो यदि पाठ बड़ा है और उस पाठ को याद करना है बालक को, तो याद किए जाने वाले पाठ को कई खंडों में या आप कह लेंगे कई भागों में विभाजित किया जाता है। कई भागों में, एक पाठ को कई खंडों में, कई भागों में विभाजित कर लिया जाता है और एक एक भाग को याद किया जाता है। और एक एक भाग को याद करते करते क्या होता है, पूरा पाठ याद हो जाता है। अब आप सहज ही कहेंगे कि जो इस ये विधि है, ये विधि किसके लिए अधिक उपयुक्त हो जाएगी? जो कम आयु वर्ग के बच्चे हैं, जो छोटे बच्चे हैं, और साथ ही आप कहेंगे जो सामान्य बालक हैं, या आप ये कहेंगे जो सामान्य बच्चे हैं, सामान्य विद्यार्थी हैं। सामान्य विद्यार्थी कहने का मतलब क्या हो जाएगा कि जिनकी जो बुद्धि लब्धि के स्तर पर पीछे नहीं है, मतलब जो औसत बच्चा होता है, या तो बुद्धि लब्धि बहुत अधिक ना बुद्धि लब्धि बहुत कम, ऐसे बालकों के लिए तो क्या होगा, पूर्ण विधि में पूरे पाठ को पढ़ा जाएगा एक साथ, तो शुरू से अंत तक पढ़ना है। तो पूर्ण विधि में क्या होगा कि छोटे पाठ ही उसमें याद हो पाएंगे, छोटी छोटी कविताएं हो गई वो याद हो गई। यदि पाठ बड़ा है तो क्या करेंगे, खंड विधि का प्रयोग करके उन बिंदुओं को याद कर सकते हैं, उसमें पाठ को छोटे छोटे कई खंडों में विभाजित करके उनको याद किया जाता है। बात समझ आ गई होगी। अब तीसरी विधि होती है इन दोनों का प्रयोग करके, हम कह सकते हैं उसको मिश्रित विधि।
क्या कह सकते हैं आप? मिश्रित विधि। मिश्रित विधि कहने का मतलब ही हुआ कि जिसमें पूर्ण विधि की विशेषताएं भी हो, पूर्ण विधि के गुण भी हो और जिसमें खंड विधि के गुण भी हो। अर्थात उसमें ऐसा होगा कि पहले पूरे पाठ को पढ़ लिया जाएगा, पहले पूरे पाठ को पढ़ाया जाता है बालक को, और फिर क्या करते हैं कि उसे छोटे छोटे खंडों में विभाजित करके बालक को याद कराते हैं। तो ये मिश्रित विधि का प्रयोग भी छोटे बच्चों के साथ में, सामान्य बच्चों के साथ में उपयोगी सिद्ध होगा। क्या हो जाएगा? मिश्रित विधि, यानी कि जिस विधि में पूर्ण विधि के भी गुण हो और जिस विधि में खंड विधि के भी गुण हो, वो कहलाएगी मिश्रित विधि। इसमें क्या होगा, याद किए जाने वाले पाठ को एक बार पूरा पाठ पढ़ा दिया जाएगा, उसके बाद जब याद करने की बात आएगी उस पाठ के खंड विभाजित कर लेंगे, उस पाठ को छोटे छोटे भागों में विभाजित कर लेंगे, खंडों में विभाजित कर लेंगे और फिर उसको याद करेंगे। बात समझ में आ गई होगी। अगली विधि है प्रगतिशील विधि। स्मरण करने की अगली विधि है प्रगतिशील विधि। अभी प्रगतिशील विधि क्या कहती है? प्रगतिशील विधि, इस विधि में क्या किया जाता है कि जो याद किए जाने वाला पाठ है उस पाठ को कई खंडों में विभाजित कर लिया जाता है। जैसे खंड विधि में हम लोग कर रहे थे, तो पहले पाठ को कई खंडों में विभाजित कर लिया गया। सर्वप्रथम क्या होगा कि पहले खंड को पढ़ाया जाता है, सर्वप्रथम पहले खंड को पढ़ाया जाएगा, फिर क्या होगा उसके साथ में दूसरा खंड जोड़ दिया जाएगा। अब क्या होगा, पहला खंड पुनः विद्यार्थी दोहराएगा, साथ में दूसरा खंड भी पढ़ेगा। फिर तीसरे बार में क्या होगा कि दूसरे खंड के साथ में अब तीसरा खंड जोड़ दिया जाएगा और इस तरीके से आगे सारे खंडों को जोड़ते जाएंगे और फिर जाके क्या होगा, पूरा पाठ याद हो जाएगा। ये विधि है तो उपयुक्त, ये विधि काफी उपयोगी है, लेकिन इस विधि की एक सीमा है। मान लीजिए हमने किसी पाठ को चार खंडों में विभाजित किया, मान लीजिए अब हमने पहले एक खंड पढ़ा, फिर जब बात आई तो हमने दूसरा खंड पढ़ लिया, फिर दूसरे खंड के साथ में तीसरा खंड जोड़ दिया गया और फिर तीसरे खंड के साथ में चौथा खंड जोड़ दिया गया। अब इसमें सर्वाधिक जिसका रिवीजन किया जाता है वो पहला खंड हो गया और सबसे कम जिसका रिवीजन किया जाता है वो सबसे अंतिम खंड हो गया। इस विधि का एक दोष ये है कि उसमें जो पहला खंड है वो सर्वाधिक स्मरण रह जाता है और जो सबसे अंतिम खंड पाठ का होता है वो सबसे कम याद रह पाता है। तो ये प्रगतिशील विधि की एक सीमा हो जाएगी। बात समझ आ गई यहां तक कि ये प्रगतिशील विधि की एक सीमा हो जाएगी, आप ये कह सकते हैं। उपयोगी विधि है। अगली स्मरण करने की विधि है अंतर्युक्त विधि।
अंतर्युक्त विधि। अब यहां भी नाम से स्पष्ट हो जाएगा, अंतर्युक्त विधि एक ऐसी विधि जिसमें अंतर्निहित है, यानी कि इस विधि में पाठ को थोड़े थोड़े अंतर, या आप ऐसे कहिए थोड़े थोड़े समय के बाद याद किया जाता है। पहले थोड़ा सा बिंदु याद कर लिया, फिर कुछ समय लिया, फिर थोड़ा बिंदु याद कर लिया। अब ये जो अंतर है वो एक मिनट का भी हो सकता है, चौबीस घंटे का भी हो सकता है, अंतर कितना भी हो सकता है। अंतर के लिए कोई निश्चित समय सीमा नहीं है, एक घंटे का हो, दो घंटे का हो या चौबीस घंटे का हो। ध्यान क्या रखना है कि उसमें अंतर है। पाठ को थोड़े थोड़े समय के बाद में याद किया जाता है, आप ये कह सकते हैं। इसीलिए क्या होता है कि कहा जाता है कि पाठ को याद करना जितना महत्वपूर्ण है उतना ही महत्वपूर्ण है साथ में विश्राम करना भी। लंबा विश्राम करना भी स्मरण शक्ति को बढ़ाता है। तो आपने एक पाठ याद किया, उस पाठ को याद करने के बाद कुछ समय का विश्राम ले लिया, तो इससे क्या होता है कि आपने याद जो बिंदु किए हैं वो अधिक स्थायी होते हैं। इसीलिए जब हम अंतर्युक्त विधि की बात करते हैं तो इस विधि को स्थायी स्मृति के लिए अच्छा माना जाता है। या आप ये कह लीजिए कि स्थायी स्मृति के लिए अंतर्युक्त विधि एक उत्तम विधि है। इसी विधि के संदर्भ में वुडवर्थ ने भी एक कथन कहा था। वुडवर्थ ने एक बात कही थी कि अंतर्युक्त विधि से स्मरण करने से सर्वोत्तम परिणाम प्राप्त होते हैं। इसका मतलब है कि यदि थोड़े थोड़े समय के बाद में चीजें याद की जाती हैं तो उससे परिणाम कैसे होते हैं, एकदम बेहतर प्राप्त होते हैं। तो ये विधि आपके लिए एकदम उत्तम हो जाएगी। पढ़ना है, चीजें याद करनी है, फिर कुछ समय विश्राम कर लीजिए, मस्तिष्क को भी विश्राम दे दीजिए, उसके कुछ समय बाद फिर से पढ़िए। बात समझ आ गई होगी। अगली विधि होती है अंतर्हीन विधि। अंतर्हीन विधि, अब एक अंतर्युक्त विधि है, एक हमने कहा अंतर्हीन विधि है, तो आप सहज ही क्या कहेंगे कि अंतर्हीन विधि अंतर्युक्त विधि के विपरीत है। जहां अंतर्युक्त में क्या था, पाठ में अंतर किया जाता था, कुछ समय का अंतर होता था एक खंड से दूसरे खंड को याद करने में। जबकि अंतर्हीन विधि में क्या होगा कि पाठ को स्मरण करने के लिए समय में कोई अंतर नहीं होता है। तो ये विधि क्या कहलाती है, अंतर्हीन विधि कहलाती है। ये विधि अंतर्युक्त विधि के ठीक विपरीत है। जब बड़े आयु वर्ग की बात आती है, जैसे आप लोग हैं, तो इस आयु वर्ग के लिए ये विधि अधिक प्रभावशाली हो जाती है। ये विधि जो छोटा आयु वर्ग है उसके मामले में अधिक प्रभावशाली हो जाती है। आप अपने स्तर पर यदि एकदम व्यवहारिक होकर सोचेंगे कि आप किसी बिंदु को पढ़ रहे हैं, किसी पाठ को आपने दो तीन खंडों में विभाजित किया याद करने के लिए, आपने पहले खंड को याद किया और जैसे ही आपने विश्राम लेना शुरू किया, अब क्या होगा कि पूरा समय विश्राम में ही चला जाएगा, पुनः उस पाठ पर लौट कर नहीं आए।
आयु वर्ग का भी तो फर्क है ना, संवेगात्मक जीवन है, वही किशोरावस्था वाली विशेषता याद कर लीजिए। तो ये जो अंतरहीन विधि है ये अधिक प्रभावशाली सिद्ध हो जाती है कई मामलों में। तो अंतरहीन विधि में क्या याद रख लेंगे कि इसमें कोई भी अंतर नहीं होता है, पाठ को याद करने में एक खंड से दूसरे खंड में बीच में कोई समय अंतराल नहीं होता है, समय का अंतर नहीं होता है। चलिए अगली विधि है सक्रिय विधि। अगली स्मरण करने की विधि क्या है? सक्रिय विधि। अब ये सक्रिय विधि का मतलब क्या हुआ? सक्रिय विधि में क्या होता है कि इस विधि में जो पाठ याद किया जाना है उस पाठ को बालक विद्यार्थी बोल बोल कर याद करता है। जैसे आपने सुना होगा विद्यालय में, घर पे जब आप पढ़ते थे तो क्या कहते हैं घर वाले या शिक्षक क्या कहते थे? बोल बोल कर पढ़ो। बोल बोल कर पढ़ने से क्या लाभ होता है? एक तो आपका उच्चारण भी सही हो जाता है, मतलब विद्यार्थी का, बालक का उच्चारण भी सही हो जाता है और उसको चीजें याद भी होती हैं, उसको चीजें याद भी हो जाती हैं। एक व्यक्ति थे मेहराबियन, मेहराबियन ने एक पूरा नियम दिया था, संचार के संदर्भ में उनकी बातें थी, लेकिन उनका एक नियम था कि जिन चीजों को हम पढ़ते हैं और यदि पढ़ते समय उन्हें बोल भी रहे होते हैं वो हमें अधिक स्मरण होती है। और एक बिंदु और है कि जिन बातों को हम पढ़ रहे हैं, बोल रहे हैं और यदि हम उन्हें लिख भी रहे हैं तो ऐसा जो बिंदु होता है वो अधिक स्थायी होता है हमारी स्मृति में। बात समझ पाए? सीधा सा संबंध है, जितनी अधिक ज्ञानेंद्रियां सक्रिय होंगी उतना ही बिंदु आपको अधिक स्थायी रूप से याद रह जाएगा, उतना ही बिंदु अधिक स्थायी रूप से याद रह जाएगा। अब आप सोच लीजिए, आप बोल रहे हैं, फिर जो चीजें आप बोल रहे हैं वो चीजें आप सुन भी रहे हैं, अपनी बातें स्वयं भी तो सुन रहे हैं, और यदि आप उस बिंदु को लिख भी रहे हैं तो आपकी क्या हुआ, अधिक ज्ञानेंद्रियां सक्रिय हुई। और जब अधिक ज्ञानेंद्रियां सक्रिय होंगी तो ऐसे में जो आप स्मरण करेंगे वो अधिक स्थायी होगा। बात समझ में आई होगी। तो ये क्या है, सक्रिय विधि। अब ये किसके संदर्भ में सही हो जाएगी, किसके संदर्भ में अधिक उपयुक्त हो जाएगी? जो छोटे बच्चे होते हैं उनको बोल बोल कर पढ़ने में आनंद आता है, उनका उच्चारण भी हम सही कर सकते हैं। बात समझ आ गई होगी। अगली विधि है निष्क्रिय विधि। अब वो इसके ठीक विपरीत हो जाएगी, निष्क्रिय विधि। अब ये इसके ठीक विपरीत हो जाएगी। सक्रिय विधि में बोल बोल कर पढ़ रहे थे, अब आप जैसे क्या बोलते हैं, आप मन मन में पढ़ो, यही बोलते होंगे, मन मन में बैठ के पढ़ लो। यानी कि जब आपको मौखिक अभिव्यक्ति नहीं करनी है, जब आपको मौखिक उच्चारण नहीं करना है, वो क्या हो जाएगा, मन मन में जो आप पढ़ते हैं, तो याद किए जाने वाले पाठ को जब मन ही मन में बोल बोल कर या मन ही मन में पढ़कर याद किया जाता है, तो ये विधि किसके संदर्भ में अधिक उपयुक्त हो जाएगी? जो अधिक आयु वर्ग के विद्यार्थी हैं, बालक हैं, उनके संदर्भ में ये विधि अधिक उपयुक्त हो जाएगी।
बात समझ में आई होगी सक्रिय विधि और निष्क्रिय विधि के संदर्भ में। एक विधि यही आप समझ लीजिए इन्हीं के साथ में, स्वर विधि। स्वर विधि, स्वर विधि में क्या होता है कि जब याद किए जाने वाले पाठ को लय के साथ में पढ़ा जाता है। जैसे घर वाले क्या कहते होंगे, गाने तो एकदम याद हो जाएंगे, पढ़ाई की चीज याद नहीं होगी, किताब याद नहीं होगी, अपनी पाठ याद नहीं होंगे, कविताएं याद नहीं होंगी, गाने याद कर लेगा। क्यों? या आप याद कीजिए, आपको बचपन में याद की गई कविताएं हो सकता है आज भी याद हो। कारण, क्योंकि उस समय विद्यालय में आप उनको लय के साथ में पढ़ते थे। गाने क्यों याद हो जाते हैं? क्योंकि आप उसको एक लय के साथ में सुन रहे होते हैं, लय के साथ में ही उसको गा रहे होते हैं। तो बालकों को, छोटे बच्चों को गा गा कर पढ़ने में आनंद आता है। जैसे वो ए बी सी डी याद करते हैं, जैसे वो अपनी कोई पोएम्स याद करते हैं, आपको गाने इसी वजह से याद हो जाते हैं। आप यदि किसी गाने के लिरिक्स को पढ़कर याद करने का प्रयास करेंगे बिना लय के, तो आपको याद करने में कठिनाई होगी, लेकिन जैसे ही आपने उसको लयबद्ध किया, आपको याद करने में उसको बेहद आसानी हो जाएगी। आपको गाने याद ही इसलिए हो जा रहे हैं क्योंकि वो लय के साथ में है। तो ये विधि किसके संदर्भ में अधिक उपयोगी हो जाएगी? छोटे आयु वर्ग के साथ में, छोटे बच्चों के साथ में। क्या कहलाएगी? स्वर विधि कहलाएगी। अच्छा, एक विधि आप और समझिए, इसका तो व्यावहारिक प्रयोग आपने किया भी होगा, रटंत विधि। रटंत विधि भी हम कहेंगे इसको, या आप ये कह लीजिए रटने की विधि। हम इसका प्रयोग करते हैं ना, हम इसी शब्द का प्रयोग करते हैं। आप ये कह सकते हैं रटने की विधि। रटने की विधि, रटने की विधि कहने का अर्थ क्या हुआ कि इस विधि में पूरे पाठ को समझा नहीं जाता है, बस क्या होता है, उसको स्मृति में अंकित करने पर पूरा ध्यान होता है, जिसको हम कह देते हैं कि हमने रट लिया। जब विद्यार्थी ने पाठ को समझा ना हो, केवल उसे स्मृति में अंकित करने के उद्देश्य से, केवल उसको स्मृति में छाप लेने के उद्देश्य से रट लिया हो, स्मृति में बस हमने क्या किया, डाटा केवल स्टोर कर दिया मेमोरी में। अब इस विधि का दोष क्या है? इस विधि की सीमा, सर्वप्रमुख सीमा यह है कि जो बातें जितनी शीघ्रता के साथ में हम स्मरण कर पाते हैं, याद कर पाते हैं, अधिकांश बातें हम उनमें से शीघ्र ही भूल जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमने वो समझी नहीं है, हमने वो समझी नहीं है, बोध स्तर पर अधिगम नहीं किया है। हमने केवल क्या किया है, केवल वो चीजें रटी है, अपनी स्मृति में केवल और केवल अंकित की है। बात समझ में आई होगी। ये क्या हो जाएगी, याद करने की एक विधि हो जाएगी, रटने की विधि आप इसको कह सकते हैं। एक विधि होती है निरीक्षण विधि।
निरीक्षण विधि। कौन सी विधि है? निरीक्षण विधि। ये निरीक्षण विधि भी अधिक उपयोगी है। इसमें क्या होता है, याद किए जाने वाले पाठ का पहले अच्छी तरह से अवलोकन कर लिया जाता है, पहले आप ये कहें अच्छी तरह से निरीक्षण कर लिया जाता है कि उसमें कहीं कोई त्रुटि तो नहीं है। जैसे मान लीजिए कि बालक को कोई संख्याओं की कोई सूची याद करनी है, तो वो इस बात को सुनिश्चित कर ले कि ये सब ठीक लिखा हुआ है, वो अपने क्रम में लिखी हुई है या नहीं। यानी कि याद किए जाने वाले पाठ का बालक जब याद करने से पूर्व अच्छी तरह से निरीक्षण कर लेता है या अच्छी तरह से अवलोकन कर लेता है, तो क्या कहलाएगी वो? निरीक्षण विधि कहलाती है। एक विधि महत्वपूर्ण है क्रिया विधि। क्रिया विधि क्रिया विधि भी अधिक उपयोगी है, बड़े आयु वर्ग के लिए भी अधिक उपयोगी है। जैसे इस विधि में क्या होता है कि जो स्मरण करने वाले बिंदु हैं, जो बिंदु याद किए जाने वाले हैं, उन बिंदुओं को वो क्या होता है, वो विधि बालक की ज्ञानेंद्रियों को सक्रिय रखती है। कैसे? कि जो स्मरण की जाने वाली बात है, स्मरण किया जाने वाला बिंदु है, उसके साथ साथ में उसे किया भी जाता है। जैसे आपने देखा होगा जब छोटे बच्चों को याद कराया जाता है मछली जल की रानी है, तो उसमें कुछ क्रियाएं भी शामिल होती हैं, बच्चे उसके माध्यम से सीखते हैं। आपने YouTube पे शिक्षकों के लिए जब प्रशिक्षण कार्यक्रम चल रहे तो कुछ वीडियोस देखी होंगी जिसमें शिक्षक अल्फाबेट को तरह तरह की क्रियाओं के साथ में शामिल करके सिखा रहे हैं। उससे क्या होता है, इसे हम कह रहे हैं मछली जल की रानी है, ऐसे ऐसे करते हैं बच्चे, इसका मतलब क्या हो जाएगा कि वहां एक क्रिया भी शामिल हो गई। अब पुनः वही बात आ जाएगी, क्या हुआ कि ये अधिक ज्ञानेंद्रियों को सक्रिय कर रही है ये विधि, और जब अधिक ज्ञानेंद्रिय सक्रिय हो जाएंगी तो उसे पाठ शीघ्रता से याद हो जाएगा, सरलता से याद हो जाएगा। ये छोटे आयु वर्ग के साथ में तो प्रभावी है ही, लेकिन यदि बड़े आयु वर्ग के बालक भी अपने याद किए जाने वाली चीजों के साथ में क्रिया भी कर लेते हैं तो उनके लिए भी ये उपयोगी सिद्ध हो सकती है। बात समझ में आ गई होगी, क्या हो गया, क्रिया विधि। अगला बिंदु है विचार साहचर्य की विधि। अगली विधि क्या है आप कहेंगे, अगली विधि है विचार साहचर्य की विधि। अपने विचार को एसोसिएट कर लेना, जोड़ लेना। यह विधि आपके लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है।
और जब मैं आपके लिए कह रहा हूं इसका मतलब है बड़े आयु वर्ग के लिए। विचार साहचर्य की विधि का अर्थ क्या हुआ कि जो बिंदु याद किए जाने हैं या स्मरण किए जा, किए जाने वाला जो पाठ है, उसको हम, जो हमें पहले से ज्ञान है, जो चीजों के बारे में हमें पहले से जानकारी है, यदि हम उनके साथ में विभिन्न प्रकार से कोई संबंध स्थापित कर लेते हैं तो हमें उन बिंदुओं को याद करने में बेहद सरलता होती है। हम उन्हें शीघ्रता से, आसानी से याद कर लेते हैं। और ऐसे जब हम कोई संबंध स्थापित कर लेते हैं अपने पूर्व ज्ञान के साथ में, ऐसे बिंदु को जब हम याद करते हैं तो वो हमें लंबे समय तक याद रहता है। जैसे मैं इसका व्यावहारिक उपयोग बताऊं, आप लोग यदि कोई भी, जैसे कोई तिथि याद करने के संदर्भ में, इतिहास के किसी घटनाक्रम को याद करने के संदर्भ में आप ट्रिक बनाते होंगे, जिसको आप क्या कहते हैं कि हम शॉर्ट ट्रिक बना रहे हैं। अब क्या होता है, वो जो ट्रिक बना रहा है वो ट्रिक उसी के लिए अधिक उपयोगी होती है। कारण क्या है? क्योंकि उसने अपने पूर्व ज्ञान को, अपनी किसी पहले की जानकारी को उसके साथ में जोड़ा है। कोई गानों के हिसाब से ट्रिक बना लेता है, आजकल आप देखते होंगे सोशल मीडिया पे कि एक गाना है, उस गाने के शब्दों से ट्रिक बनाई, अब गाने तो हमें याद ही हो जाते हैं आसानी से, और ट्रिक से वो चीजें याद हो गई। बात समझ पाए? तो ये क्या होगा कि हमने अपने विचारों को उस याद किए जाने वाले पाठ के साथ में जोड़ लिया। और यहाँ विचारों से मतलब क्या हुआ कि हमें पहले से जो बातें ज्ञात थी उनको। बात समझ आ गई? ये बड़े आयु वर्ग के लिए जब मैं आपके लिए कह रहा हूं, इसका मतलब है कि बड़े आयु वर्ग के लिए अधिक उपयोगी हो जाएगी, अधिक प्रभावशाली हो जाएगी। बात समझ पाए? अंतिम विधि आप समझ लीजिए, साभिप्राय स्मरण विधि। जब हम करते हैं, हम कहते हैं साभिप्राय स्मरण विधि। साभिप्राय स्मरण विधि का मतलब क्या हुआ कि एक ऐसी विधि जिसका कोई अभिप्राय भी है, यानी कि सीधी सी बात यह है, इच्छा शक्ति वाला मामला है कि एक बालक किसी पाठ को याद कर लेता है, चाहे जिस विधि से याद करे वो उस पाठ को याद कर सकता है, लेकिन महत्वपूर्ण क्या है कि उसने याद करने का संकल्प लिया हो, उसने याद करने का निश्चय किया हो, बालक की याद करने की इच्छा शक्ति हो, तभी वो याद कर पाएगा, चाहे जिस विधि का प्रयोग करके याद करे। लेकिन याद बालक को कब होगा? याद बालक को तभी होगा जब वो याद करने का संकल्प लेगा, वो स्मरण करने की इच्छा शक्ति रखेगा, निश्चय करेगा, तभी याद होगा।
बात समझ में आ गई होगी। ये स्मरण करने की कुछ विधियां हैं, आप कह सकते हैं ये स्मरण करने की कुछ विधियां हैं। इन विधियों का प्रयोग करके विद्यार्थी वर्ग पाठ को याद कर सकते हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि मेरे द्वारा बताए गए सारे बिंदु आपको स्पष्ट हुए होंगे। यदि फिर भी कोई प्रश्न आपका रहता है तो कमेंट सेक्शन आपके पास है, आप वहां पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आपसे किसी अगली क्लास में किसी अगले बिंदु के साथ। Till then bye bye, have a nice day.